Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं, आपने नया नया अपना चैनल शुरू किया है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप अपना यूट्यूब चैनल बनाते समय सबसे बड़ी गलती करते हैं कि आप अपने जो यूट्यूब चैनल का नाम रखते हैं वो बिना सोचे समझे रख लेते हैं, जिससे आप कभी भी अपने यूट्यूब चैनल को यूट्यूब पर सर्च करके देखते हैं तो आपका जो चैनल है वो सर्च में नहीं आता, आपको दूर दूर तक वो कहीं भी दिखाई नहीं देता। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना यूट्यूब चैनल बनाते समय आपको इन गलतियों को कैसे अवॉइड करना है, आपका जो channel name है वो आपको कैसा रखना है और किन किन बातों का ध्यान रखना है अपना channel name बनाते टाइम, जिससे आपका चैनल जो है वो सर्च में आ सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा शुरू से लेके अंत तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले चैनल बनाते समय, चैनल नाम रखते समय सबसे पहला पॉइंट जो आता है वो आता है आपका जो नाम होना चाहिए वो शॉर्ट और सिंपल होना चाहिए। मतलब आपका जो नाम रखना है आपको यूट्यूब चैनल का वो छोटा नाम रखना है और कोई सिंपल नाम रखना है जिससे स्पेलिंग डालने में लोगों को कोई दिक्कत ना हो। मतलब आपकी जो स्पेलिंग हो वो आसान हो। जैसे मेरा चैनल का नाम है vikas31tech, ये छोटा भी है और इसको आप अगर यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो मेरा चैनल सबसे ऊपर आपको रैंक करता दिखाई देगा। तो आपको भी अपने चैनल का नाम ऐसे ही छोटा रखना है। छोटा नाम रखने से लोगों को याद करने में भी आसानी रहेगी और अगर आपको कोई वेबसाइट भी बनानी हो तो आप वेबसाइट भी आराम से बन जाएगी, जैसे vikas31tech.com। तो ये इजी वेबसाइट बन जाएगी, इजी नाम हो जाएगा, स्पेलिंग में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी कि कोई कठिन सी स्पेलिंग आप रख लें जिससे लोगों को टाइप करने में दिक्कत हो। तो सबसे पहले तो आपको यही ध्यान रखना है कि आपको अपने YouTube channel का जो नाम है वो सिंपल रखना है और शॉर्ट रखना है। अब दूसरे पॉइंट के बारे में बात करते हैं कि आपको अपने चैनल का जो नाम है वो यूनिक नेम आपको चूज़ करना है, यूनिक नेम रखना है। आपको अपने चैनल के नाम को पहले यूट्यूब पे सर्च करके देखना है कि आपके चैनल के नाम से कोई मूवी तो नहीं है, कोई गाना तो नहीं है, या फिर कोई सीरियल का नाम या फिर कोई ऐसा नाम जो पॉपुलर हो वो तो नहीं है। क्योंकि अगर आप अगर वो नाम रख लेंगे तो आप जब भी यूट्यूब पे से सर्च करेंगे तो जो पॉपुलर मूवी है या सीरियल है या फिर कोई पर्सन है जो पॉपुलर हो रखा है तो उसी की वीडियोस ऊपर आएंगे। आपकी वीडियो वहाँ पे कहीं भी आपके चैनल का नाम भी रैंक नहीं करेगा, ना आपकी वीडियोस रैंक करेंगी, कुछ भी आपको सर्च में दिखाई नहीं देगा। इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि आपको अपने चैनल का नाम यूनिक रखना है। तो पहला पॉइंट क्या था हमारा कि आपको अपने चैनल का नाम सिंपल और स्वीट रखना है और दूसरा है आपको अपने चैनल का नाम यूनिक रखना है। अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट की, आपको अपने चैनल का जो नाम रखना है वो आपके कंटेंट से रिलेटेड रखना है। मतलब जिस कैटेगरी का आप कंटेंट बनाते हैं उसी से रिलेटेड आप अपने चैनल का नाम रखिए। जैसे मेरा vikas31tech है, मैं टेक्निकल से रिलेटेड, टेक से रिलेटेड वीडियोस बनाता हूं, तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने अपने चैनल का नाम रखा है।
आपको भी ऐसा ही नाम रखना है। आपको ऐसा नहीं रखना कि आपका कुकिंग का चैनल है और आपकी जो वीडियोस हैं अंदर उसमें आप कुछ और ही बता रहे हो, एजुकेशन के बारे में बता रहे हो, या फिर आपका कोई एजुकेशन का चैनल है और उसके अंदर आपने वीडियोस डाली हुई हैं कुकिंग की, तो इस तरीके का मिसमैच नहीं होना चाहिए। आपको जो भी अपने चैनल का नाम रखना है वो आपके कंटेंट से रिलेटेड होना चाहिए, उसी से मिलता जुलता आपके चैनल का नाम होना चाहिए। ठीक है, अब बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की। तो आपको अपने चैनल के नाम को अपने सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जो हैं फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, सब पे सर्च करके देखना है कि आपके चैनल के नाम से कोई पेज तो नहीं बना हुआ है, कोई आईडी तो नहीं बनी हुई है। तो ये सब आपको चेक करके ज़रूर देखना है, क्योंकि अगर आप ये ऑलरेडी बनी होगी तो आपको अपने चैनल का नाम कोई डिफरेंट सोचना होगा। ये चारों चीज़ें ध्यान में रखनी है जब भी आप अपने नया यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हैं, उसमें चैनल नाम रखते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.